दोस्तों आप सबी को हरीाली तीज की धेरोशुपकाम रहें। दोस्तों क्या आपको पता है कि तीज को हरीाली तीज क्यों कहते है। भवेश्य पुराण में देवी पार्वत्ती बताती हैं कि तिर्सय तिती का व्रत उन्होंने बनाया है जिस से इस्त्रियों को सुहाग और सौभाग्य की प्राप्ति होती है मानता है कि हरी आलि तीच के दिन माता पार्वती और शिव झी की आराधना सच्चे मन से करने वालों के मनुकाम में पूरी होती है तीज को हम हरितालिका क्यों कहते हैं इसके पीछे की एक दिल्चस्प कहानी है वीडियो को अंतर तक जरूर देखे कहा जाता है कि इस व्रत के महत्व की कथा भगवान शिव ने पार्वती को उनके पूर्व जन्म का इस्मरण कराने के मकसद से इस प्रकार कही थी शिव जी कहते हैं हे गौरी परवतराज हिमाले पर गंगा के तड़ पर तुमने अपनी वाल्यवस्ता में अदमुकी होकर घोर तप दिया था इस अवधी में तुमने अन्य नहीं खाकर केवल हावा कही सेवन किया था इतनी अब्धी तुमने सूखे पत्ते चबाकर खायते मात की शितलता में तुमने निरंदर जल में प्रिवेश कर्तप किया था। वैशात की जला देने वाली गर्मी में पंचागनी से शरीर को तपाया। श्रावन की मुसलादार वर्षा में खुले आसमान के नीचे बिना अन्य जल ग्रहन किये व्यतीत किया। तुम्हारी इस कष्ट दायक तपस्या को देकर तुम्हारे पिता बहुत दुखी और नाराज होते थे। तब एक दिन तुम्हारी तपस्या और पिता की नाराज ही को देकर नाराज जी तुम्हारे पास आये। तुम्हारे पिता ने आने का कारण पूछा तो नाराज जी बोले ये गिरी राज मैं भगवान विष्णू के भेजने पर यहां आया हूँ। आपकी कन्या की घोर तपस्या से प्रसन होका वह उनसे विभा करना चाहते हैं। इस बारे में मैं आपकी राय जानना चाहता हूँ। नाराज जी की ये बास सुनकर परवत्रात अतिप्रसन्यता के साथ बोले। श्रीमान यदि स्वैम विष्णू मेरी कन्या का वरण करना चाहते हैं तो मुझे क्या आपती हो सकती है। वे तो साक्षात ब्रामान हैं। ये तो हर पिता की इच्छा होती है कि उसकी पुत्री सुक्त संप्रदा से यूग्त पती के घर की लक्षमी बने। नारच जी तुम्हारे पिता के स्विक्रिती पाकर विष्णू जी के पास दया और उनुने विभा तय होने का समाचार सुनाया। लेकिन जब तुम्हे इस विभा के बारे में पता चला तो तुम्हारे दुख का ठिकाना नहीं। तुम्हें इस ट्रकार से दुखी देखकर तुम्हारी एक सहली ने तुम्हारे दुख का कारण बूचा पर तुमने बताया कि मैंने सचे मन से भगवान शिव का वरण किया है लेकिन मेरे पिता ने मेरा बिवाः विष्णु जी के साथ तैकर दिया मैं विचित्र धर्म संकट में हूँ अब मेरे पास प्राण देने के अलावा कोई और उपाय नहीं बचा तुम्हारी सकी बहुत ही समझदार थी उसने कहा प्राण छोड़ने का यहां कारण ही क्या है संकट के समय धैरिश से काम लेना चाहें भारतिय नारी के जीवन की सार्तक्ता इसी में है जिसे मनुष्य के रूप में एक बार वरण किया जीवन परियत्म उसी से निर्भा करने सच्ची आस्ता और एक विष्टे के समक्ष तो भगवान भी असहाय है मैं तुम्हें घंगोर वन मिले चलती हूँ जो साधना इस तलभी है और जहां तुम्हारे पिता तुम्हें खोज नहीं पाएंगे मुझे पूर्ण विश्वास है कि इश्वर अवश्य ही तुम्हारी सायता करेंगे तुम्हें ऐसा ही किया तुम्हारे पिता तुम्हें घर में ना पाकर बड़े चिंती तो दुखी हुए इधर तुम्हारी खोज होती रही और उधर तुम अपनी सहली के साथ नदी के तट पर एक गुफा में मेरी अराधना के लिए लिए रहने ले वरण कर चुकी हुए यदि आप सचमुष मेरी तपस्या से प्रसंद होकर यहां पढ़ा रहे हैं तो मुझे अपनी अरधांगिनी के रूप में सुईकार कर लीज़े तब तथास्तु कहकर मैं कैलाश परवत पर लोट गया हूँ उसी समय परवत राज अपने वंदू-वंद्वों के साथ तुम्हें खोजते हुए वहां पहुचे तुमने सारा व्रतांत बताया और कहा कि मैं घर तभी जाओंगी अगर वह महादेव से मेरा विभा करें तुम्हारे पिता मान गए और उन्होंने हमारा विभा करवाया इस व्रत का महत्व है कि मैं इस व्रत को पूर्ण निष्टा से करने वालूं कि प्रतेग स्त्री को मनमान से तफल देता हूँ इस पूरे प्रकंड में तुम्हारी सकी ने तुम्हारा हरण किया था इसलिए इस ब्रत का नम हर ताली का ब्रत हो गया दोस्तों आप किस राजे से हैं और आपके यहां तीज कैसे मनाते हैं हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं दिल्चस्प और भाववीन कहानी जो हमने आपके साथ सांचा की कि आखिर हम लोग तीज का ब्रत क्यूं मनाते हैं आप कैसे तीज काते होँआर मनाते हैं हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं धन्यवाद्ट